हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Evion 400 mg capsule के बारे में और साथ ही हम बात करने वाले हैं Evion 600 mg capsule के बारे में। दोनों के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे टोकोफेराइल एसीटेट। ये जो टोकोफेराइल एसीटेट है यही तो होता है विटामिन ई और विटामिन ई सप्लीमेंट है ये। तो आपके बॉडी के अंदर अगर विटामिन ई की कमी है तो उसको ये फुलफिल करेगा। तो विटामिन ई की कमी से क्या क्या देखने को मिलेगा उसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही इन दोनों कैप्सूल को खाने से क्या क्या बेनिफिट मिलेगा, क्या ये जो दोनों कैप्सूल है वो आपके हेयर फॉल के लिए फ़ायदेमंद है, अगर आपके बाल झड़ रहे हो तो उसके लिए फ़ायदा है कि नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। तो गाइस हेयर फॉल के लिए इनको खाने से आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा या फिर इनको अप्लाई करने से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। उसके अलावा हम लोग इसके इंट्रैक्शन किन किन दवाओं के साथ खाओ, इनको नहीं खाना चाहिए, इसके अलावा किन किन प्रिकॉशन यानी सावधानी रखना चाहिए, और इसके अलावा हम बात करेंगे कितने डोज में इनको खाना है, कब तक खाना है, वो सब हम वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो फाइनली वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो गाइस जो आप देख रहे हो ये evion के 400 mg और 600 mg capsule है, इसके अंदर विटामिन ई है और विटामिन ई जो होता है ना वो फंक्शन प्रोवाइड करवाता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को, ताकि वो अच्छे से अपना फंक्शन परफॉर्म करे। जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है ना उसमें जो हमारा ब्रेन होता है वहां से सारे नर्व्स कनेक्टेड होते हैं हमारे पूरे बॉडी के, जिसकी वजह से तो हम मूव कर पाते हैं, जैसे चलना, दौड़ना, उठना, बैठना, तो वो अच्छे से नहीं हो पाता है अगर विटामिन ई की कमी हो तो। और विटामिन ई की कमी होने की वजह से हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है, मसल आप समझ ही गए होंगे वीक हो जाता है। इसके अलावा जो आप देख रहे हो ना वो धुंधलापन दिखाई देता है विटामिन ई की कमी होने से ही। तो गाइस इसीलिए हम इन कैप्सूल्स का यूज़ करते हैं, इन सप्लीमेंट को लेते हैं विटामिन ई के, ताकि जो हमारा ब्लड विजन है वो ठीक हो जाए, जो मसल्स के रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम हो रहा है जैसे चलने, उठने, बैठने, उसको ये ठीक करता है। इसके अलावा अगर मैं आपको बात करूं स्किन में, तो स्किन के अंदर फ्री रेडिकल्स को फॉर्म नहीं होने देता, जिसकी वजह से आपकी स्किन हेल्थी रहती है। उसके अलावा जो आपके डार्क सर्कल है उनको भी हटाने का काम करता है और बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा भी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि आपकी जो फेस पे झुर्रियाँ है ना, उन झुर्रियों को हटाने का काम करता है। और इसका कोई वैसा इफेक्ट नहीं है कि आपकी जो खूबसूरती बढ़ा देता है यानी ग्लो को, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ आपके जो सेल्स होते हैं ना उनको रिपेयर करता है, हील करता है, जिसकी वजह से आपका स्किन हेल्दी रहे। इसके अलावा बहुत सारे बेनिफिट है, जैसे कि अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि ये दोनों के दोनों हेयर फॉल के लिए बहुत अच्छे दवाएं हैं, मतलब कैप्सूल है जिनको लोग यूज़ करते हैं। बिकॉज ये क्या करते हैं, ये जो कैप्सूल है इनको आप चाहे खाओ या फिर लगाओ, ये जाते हैं जो आपके हेयर फॉलिकल है उस वाले रीजन में और वहाँ पे ब्लड फ्लो को यानी ब्लड सर्कुलेशन को मेंटेन करते हैं, जिसकी वजह से न्यूट्रिशन टाइम टू टाइम पहुंचे और आपके जो है वो बाल झड़ने की समस्या है वो दूर हो जाएगी। तो गाइस और जो मैं आपसे बता रहा था कि खाने से ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा या फिर अप्लाई करने से, तो गाइस अगर आप इनको अप्लाई करोगे ना तो पूरा अच्छे से जितना आप अप्लाई कर रहे हो वो सारा का सारा एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा।
आपके वो हेयर फॉलिकल्स तक नहीं पहुंच पाएगा, बट खाओगे तो ज़्यादा पहुंच पाएगा। तो गाइस ये था कुछ। और कुछ हार्ट के रिगार्डिंग अगर इसका यूज़ किया जाता है, जैसे कि आपके आर्टरीज है ना, वहाँ पे ब्लॉकेज को हटाने का काम करता है। यही दो कैप्सूल जो है वो हटाने का काम करेंगे और साथ ही स्ट्रोक में काम आता है। और गाइस जो आपकी इम्यूनिटी है ना, उसको भी स्ट्रॉन्ग प्रोवाइड करवाता है, ताकि आपका इम्यूनिटी यानी फाइट कर सके बैक्टीरिया के अगेंस्ट और आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रहे। इसके अलावा गाइस अगर आप इनका यूज़ कर रहे हो तो आपको विटामिन ई खाना, ऐसा खाना खाना चाहिए जिसमें विटामिन ई हो, और जैसे कि आलमंड हो गया, सनफ्लावर ऑयल हो गया, पंपकिन हो गया, पीनट, सोयाबीन ऑयल या मैंगो हो गया, ये सब खाते रहना चाहिए ताकि जल्दी से फुलफिल हो जाए आपका विटामिन ई बॉडी के अंदर। अब हम एक एक करके बात करते हैं, जैसे कि इंट्रैक्शन हो गया, ऐसी दवाएं जो कि ब्लड थिनर यानी वॉरफरिन हो गया, या फिर लीवर के रिगार्डिंग कोई दवाई खा रहे हो आप, जैसे कोलेस्ट्रॉल की दवाई खाते हो आप, कोलेस्ट्रामाइन हो गया, या फिर आयरन की कमी के लिए कोई दवाई खा रहे हो, तो उस टाइम पे इनका यूज़ नहीं करना है। अब हम बात कर लेते हैं जो किडनी पेशेंट है, लीवर पेशेंट है, प्रेग्नेंट वुमेन है, अपने डॉक्टर के सलाह से ही यूज़ करें। जो डॉक्टर है वो नॉर्मली इन दोनों को ही एक एक कैप्सूल प्रोवाइड करता है कि एक कैप्सूल आपको खाना है एक दिन के अंदर। अब ये कितने दिन तक खाना है वो आपके कंडीशन को देख करके बताएगा कि आपको वन मंथ खाना है या टू मंथ खाना है। इसलिए आपको इन कैप्सूल का यूज़ करने से पहले अपने एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, उनके सलाह के बगैर बिल्कुल भी यूज़ ना करें। तो गाइस ये हो गया कंप्लीट बातें। और इसके कुछ साइड इफेक्ट के बारे में बात करें, वो आप अगर डॉक्टर के सलाह से नहीं खाओगे, यानी एक महीने की जगह दो महीने खा लोगे या डेढ़ महीने खा लोगे, तो आपको कुछ चक्कर टाइप का आना फील होगा, नोजिया वॉमिटिंग होगा, या फिर आपके एलर्जी हो जाएगा, जैसे कि रैशेस हो गया, या फिर आपके थ्रोट है वहाँ पे स्वेलिंग हो जाएगा और दिखना अच्छे से अच्छे से नहीं दिखेगा, विजन ब्लर्ड हो जाएगा। तो ये कुछ इसके साइड इफेक्ट थे। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।